हम कथा सुनाते राम सकल गुण धाम की, हम कथा सुनाते राम सकल गुण धाम की।
वाह
ये रामायण है पुण्य कथा श्री राम की।
वाह बहुत
मुस्लिम तो हैं लेकिन सरस्वती माँ का ही वरदान है जो सुर मिला है हम सबको हम चारों
सरस्वती माँ का वरदान है।
हो होई है वही जो राम रचि राखा, को कर तारक बढ़ावे साखा।
वाह बहुत बढ़िया।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम। वहाँ से बुलावा भी आया था, फ़ोन भी आया।
बुलाया आया था अयोध्या से।
जी हाँ, लेकिन जब तक राम चाहेंगे तो ज़रूर हम लोग का वहाँ पे मिलन होगा राम जी से।
राम चाहेंगे तो अब चारों बहनें अयोध्या जाएगी और मिलन होगा वहां पर ना, भजन होगा।
हाँ एकदम।
अच्छा आप
सजा दो घर को गुलशन सा, अवध में राम आए हैं।
वाह
सजा दो घर को गुलशन सा, अवध में राम आए हैं।
अवध में राम आए हैं, अवध में राम आए हैं, मेरे सरकार आए हैं।
वाह।
लगे कुटिया भी दुल्हन सी, लगे कुटिया भी दुल्हन सी, अवध में राम आए हैं।
अयोध्या में रामलला के घर वापसी को लेकर पूजा का आयोजन किया गया है और इससे पहले कि आप देख रहे होंगे कि देश के कोने-कोने से, चाहे वो हिंदू हो मुसलमान, हर कोई कहीं ना कहीं रामलला के दर्शन के लिए अयोध्या पहुंच रहा है। अभी हमारे साथ बिहार के चार मुस्लिम बहनें हैं जिनका गाना इस समय काफ़ी वायरल हो रहा है और ये लोग रामलला के स्वागत के लिए काफ़ी गाने गा रहे हैं और गाने को लोग सोशल मीडिया पर काफ़ी पसंद भी कर रहे हैं। खुद इन्हीं से बात करेंगे। क्या नाम हुआ आपका?
शाइस्ता प्रवीण।
आपका क्या नाम हुआ?
संजीदा खातून।
आपका?
साहिना खातून।
आपका?
मेरा नैन्सी प्रवीण।
अच्छा, आप लोग के बारे में मैंने सुना है कि आप लोग लगातार शिव तांडव इससे पहले आपका मैंने देखा था, अभी देखा जाए तो रामलला पे गाना आप लोग गा रहे हैं। रामलला जो है अयोध्या आ रहे हैं, तो आप लोग कब से गाना गाते हैं?
छः सात साल हो गया हम लोग का गाना गाते गाते।
अभी उम्र कितना हुआ आपका?
मेरा अभी अठारह साल हो रहा है।
आप कितने साल की हैं?
थर्टीन।
आप?
सिक्सटीन।
आप?
एट।
अच्छा, सारी बहनें गाना ही क्यों गाती है? अगर चाहती तो पढ़ाई लिखाई पे भी ध्यान, कोई ऑफिसर बनने के लिए, लेकिन सारी बहनें देखते हैं कि एक साथ गाना गाती है।
नहीं, पढ़ता है लोग, लेकिन जै, जैसे ही हम गाना स्टार्ट किए तो इन लोग के अंदर भी वो आता गया, वो जुनून वो गाने का।
हम्म हाँ।
और ये सरस्वती माँ का ही वरदान है जो सुर मिला है हम सबको, हम चारों हम लोग सीखते हैं।
सरस्वती माँ का वरदान है। अभी आपको पता होगा कि अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर भव्य कार्यक्रम हो रहा है। 22 जनवरी को वहां पर पूजन होगा। इसको लेकर भी आप लोग गाना खूब गा रही है।
जी हाँ, वो तो बहुत खुशी का बात है, अयोध्या में राम मंदिर बन बन गया है और उसका उद्घाटन भी होने वाला है।
तो आप लोग बहुत खुश है ये देखकर ना, बहुत खुश है।
जी हाँ।
हाँ। अच्छा, सबसे पहले हम चाहेंगे कि रामलला के लिए गाना के साथ शुरुआत कीजिए आप लोग।
जी।
हम्म।
हम्म। मेरी झोपड़ी के भाग आज खुल जाएंगे, राम आएंगे।
वाह, क्या बात है।
मेरी झोपड़ी के भाग आज खुल जाएंगे, राम आएंगे।
वाह।
राम आएंगे आएंगे राम आएंगे, राम आएंगे आएंगे राम आएंगे।
वाह, बहुत खूब।
मेरी झोपड़ी के भाग आज खुल जाएंगे, राम आएंगे।
आप भी रामलला पे गाना गाएंगे कुछ?
जी हाँ, गा देते हैं।
चाहेंगे कि सबसे पहले गाना ही सुनाइए। कमाल का आवाज है और इतना सुरीली आवाज में आपने बहुत सारे लोगों को गाना गाते देखा होगा, लेकिन इन लोगों का जो आवाज़ है वो काफ़ी अलग है। यही कारण है कि लोग जो है इन लोगों को काफ़ी पसंद करते हैं। अच्छा, ये बताइए, आपको लेकर अगर हम बात करें, हमें नहीं पूछना चाहिए शायद वो चीज़ें, लेकिन बहुत सारे लोग देखकर ये सोच रहे होंगे कि भाई ये मुस्लिम बहनें हैं फिर भी इतना अच्छा सनातन पे गाना गाती है।
हाँ, ये तो ऑब्वियसली जितने भी मुस्लिम्स हैं वो सोचते ही होंगे।
हम्म, क्या बोलते हैं?
मुझे तो मतलब कोई बुरा ऐसा कुछ बोला नहीं है लोग आजकल। आज तक मैं हमारे घर ही हमारे गांव के मतलब जब जहाँ पे हम रहते हैं ऐसा तो कुछ भी नहीं हुआ है।
हम्म, हाँ, तो यहाँ के कोई भी जो लोग हैं वो ऐसा नहीं बोलते हैं कि भाई ये मुस्लिम बहनें हैं और हिंदू पे गाना गा रही है, ऐसा कुछ?
नहीं, बिल्कुल नहीं, ऐसा कुछ भी आवाज़ नहीं उठा है यहाँ पे ऐसा।
हम्म, क्योंकि इससे पहले मैंने देखा कि आप लोग दुर्गा पूजा के बाद ये आ, सावन के महीना में भोलेनाथ पर शिव तांडव भी गाई, फिर उसके बाद में लगातार भक्ति गाना गाती है आप लोग।
जी हाँ, भक्त।
और सुनने में ये भी आया कि आराधना भी आप लोग करने जाती है।
हाँ, आराधना करते हैं लोग। अ, मेरी बहन साइना वो ज़्यादा आराधना करती है, हम नहीं जाते अभी, वही जाते।
हाँ। हाँ।
मुस्लिम तो हैं लेकिन ये एक संगीत है, ये एक आर्ट है, तो आर्टिस्ट का काम है ये, ये तो सरस्वती माँ का वरदान है, तो मिला है तो उसको करना ही।
हम्म। हम्म। हाँ। सरस्वती माँ का वरदान मिला है ना।
आपको भी सुनने को मिलता है जब जाती है कहीं भी आराधना करने तो?
नहीं, ऐसा सुनने को नहीं मिलता है।
लोग ऐसे बोलते होंगे ना कि भाई ये मुस्लिम बहनें हैं फिर भी ये देखा जाए तो भक्ति गाने गाती है।
नहीं, कहीं पे भी नहीं। बोलते हैं लोग कि क्या हो गया, अगर ये गुण मिला है तो सबको थोड़ा ही ना मिलता है ये गुण।
हम्म।
मिला है तो कीजिए, बहुत अच्छा है।
हाँ, तो आप लोग को अच्छा लगता है, मतलब कमेंट में कभी ऐसा नहीं सुनने को मिलता है?
जी। कमेंट में कभी बुरा नहीं आया है, बोलिए।
हाँ, और आपके गाने को लोग काफ़ी पसंद भी करते हैं। ये गाना प्रैक्टिस वगैरह आप लोग इसी कमरे में देखा जाए एक साधारण से घर का आप लोग रहने वाली है, कोई बड़ा घर नहीं है, एक ही कमरे में आप लोग सब लोग रहती है।
जी हाँ, एक ही कमरे में।
अच्छा, तो यही संगीत कैसे सीखती है आप लोग?
संगीत तो हम हम गाते हैं, ये भी गाते हैं, सब आदमी मिल के ही गाते हैं।
मतलब एक दूसरे बहन का सपोर्ट करती है आप लोग मिलके।
जी हाँ, एक सपोर्ट करके करके गाते हैं लोग।
आपके पिताजी क्या करते हैं?
पापा ड्राइवर हैं।
अच्छा, पापा आपके ड्राइवर है, लेकिन फिर भी आप लोग को पढ़ाते हैं, संगीत सिखाते हैं।
जी हाँ।
आ, सोचिए ये लोग साधारण से घर के रहने वाले, एक बार आप घर का तस्वीर दिखाइए कि ये एक देखा जाए छोटा सा कमरा है, पुराना जमाना का ये घर है और इस घर में रह के ये कहीं ना कहीं चारों बहनें जो है काफ़ी अच्छे तरीके से पढ़ाई भी करती है, इसके साथ साथ संगीत में भी इन लोगों का रुचि है। यही कारण है कि ये लोग मेहनत करके, संघर्ष करके काफ़ी कुछ ये लोग सीखते हैं और यही कारण है कि इतना बेहतर तरीके से ये लोग गाना गा पाती है। भी देखा होगा कि बहुत सारे लोग हैं जो वायरल होने के लिए सोशल मीडिया पे आके अश्लील तरीके का गाना गाते हैं, लेकिन इन लोगों से सीखना चाहिए कि अगर आपको वायरल होना है, अगर आपको फेमस होना है तो आप अच्छे गाने के जरिए भी हो सकते हैं, क्योंकि ये बहनें जो है कभी अश्लील गाने नहीं गाती है, हमेशा से अच्छे गाना गाती है, फिर भी लोग काफ़ी सपोर्ट करते हैं। आपके गाने पे मैंने देखा है मिलियन मिलियन व्यूज भी जाता है, तो आप लोग अच्छे गाना हमेशा गाएंगे, ये पूरा भरोसा।
जी हाँ। एकदम गाएँगे, क्योंकि ये जितना सारा हम भजन गा रहे हैं, हमारे व्यास लोग भी दिए हैं, बोलते हैं कि अश्लीलता गाना नहीं गाना है।
हाँ। हाँ। हाँ।
जो हमारे व्यास जी याद प्रमोद यादव हैं, वो विश्रामपुर के हैं, वही ये सब गाना बोलते हैं कि अधिकतम गाना चाहिए।
हाँ। हाँ। अभी 22 जनवरी को रामलला का जो है प्राण प्रतिष्ठा की जाएगी और इसमें देखा जाए तो जगह जगह से जो भी टैलेंटेड युवा हैं, टैलेंटेड बच्चे जो गाना काफ़ी अच्छा गा रहे हैं, उनको वहाँ मंच दिया जा रहा है। आप लोग क्या लगता है कि अगर आप लोग को अयोध्या से बुलावा आता है तो आप चारों बहनें जाएगी वहाँ?
हाँ, एकदम जाएँगे। वहाँ से बुलावा भी आया था, फ़ोन भी आया।
बुलाया आया था अयोध्या से, क्या बोला गया?
जी हाँ, आया था कि प्रोग्राम करना है वहाँ पे, तो हम लोग बोले कि वो बोले कि ठीक है हम देखते हैं एक बार, बोले कि कॉल करेंगे फिर दोबारा।
हाँ, कॉल करेंगे। तो आप लोग को उम्मीद है कि अयोध्या से चारों बहनों को बुलाया जाएगा और वहां पर मंच पे आप लोग गाना गाएगी रामलला के मंदिर के सामने।
जी। हाँ, उम्मीद तो लग रहा है, लेकिन जब तक राम चाहेंगे तो ज़रूर हम लोग का वहाँ पे मिलन होगा राम जी से।
हाँ, राम चाहेंगे तो आप चारों बहनें अयोध्या जाएगी और मिलन होगा वहां पर ना, भजन होगा।
हाँ, एकदम।
अच्छा, आप भी गाना गाती है, आपका क्या नाम हुआ बाबू?
संजीदा खातून।
अच्छा, आप भी गाना गाती है, ये गाना आप भी सुनाइए, हम चाहेंगे कि।
मेरी चौखट पे चल के आज चारों धाम आए हैं, बजाओ ढोल स्वागत में मेरे घर राम आए हैं। कथा सबरी की जैसे जुड़ गई मेरी कहानी से, नारों को आज धोने दो चरण आँखों के पानी से। बहुत खुश है मेरे आंसू के प्रभु के काम आए हैं।
आ, ये छोटी बच्ची है, ये भी गाना गाती है। क्या नाम हुआ बाबू?
मेरा नाम नैन्सी प्रभु।
आप भी गाना गाती है?
हाँ।
अच्छा, आप भी एक गाना सुनाइए रामलला की।
सजा दो घर को गुलशन सा, सजा दो।
बहुत बढ़िया। कितनी साल की है आप?
एट इयर्स ओल्ड।
बस आठ साल की और इतना अच्छा आप गाना गा रही है भाई, देख के मुझे आश्चर्य हो रहा है। कहाँ से सीखी है सब?
ये तो गॉड गिफ्ट है।
गॉड गिफ्ट है, भगवान के द्वारा जो दिया गया है वो गिफ्ट है ना। अच्छा, ये सब सिखाया कौन आपको? बड़ी बहन?
हाँ।
अच्छा, यही लोग सिखाता है। आ, सोचिए कि बिहार में अगर देखा जाए तो आपको हर चौक चौराहे पे, गली में टैलेंट देखने को मिल जाएगा, लेकिन ऐसे टैलेंट को सपोर्ट नहीं किया जाता है। ये बिहार के लिए एक बहुत बड़ी दुर्भाग्य की बात है। जरा सोचिए कि अगर इन लोगों को कोई बड़ा मंच पे मौका दिया जाए तो ये लोग बिहार का नाम रोशन कर सकती है। अभी तक कोई बड़ा मंच मिला है कि नहीं जितना आप लोग का सपना होगा कि?
नहीं, उतना बड़ा मंच नहीं मिला है, लेकिन फिर भी सोचते हैं कि अगर नसीब में होगा तो हम ज़रूर बड़ा मंच।
आपको लगता है कि अभी तक आप लोग अगर अश्लील गाने गाए होती तो अब तक बहुत सारे बड़े बड़े स्टार आप लोग को मौका दे दिए होते, बड़ा बड़ा मंच मिल गया।
हाँ, आजकल तो अश्लीलता चल ही रहा है, संगीत का कोई तो भाव दिख नहीं रहा है।
हम्म। हाँ।
लेकिन कुछ कुछ छोटा छोटा वायरल वीडियो हो रहा है, वो भी अश्लीलता गाना पे, तो उस पर बहुत जल्द बहुत सारा चीज़ बड़ा बड़ा स्टेज मिल।
हाँ। अच्छा, एक गाना
सजा दो घर को गुलशन सा, सजा दो घर को गुलशन।
कि ये चारों बहनें मिलके कितना सुरीली आवाज में ये गाना गा रही है। अंत अंत तक सरकार तक ये वीडियो पहुंच रहा है, क्या कहना चाहेंगे आप लोग?
यही कहेंगे कि अगर वीडियो अगर वहाँ तक पहुँच रहा है तो हमें सपोर्ट दे, और हमारे और जितने भी जनता हमारे हमारे वीडियोस देख रहे हैं, हमारे चैनल्स को भी सब्सक्राइब करें।
हाँ। हाँ। क्या नाम है चैनल का आपका?
प्रवीण सिस्टर्स नाम है हमारे चैनल्स का।
प्रवीण सिस्टर्स।
जी हाँ, उस पर जाकर ढेर सारा वीडियोस देख सकते हैं हम लोग का।
अच्छा, बिल्कुल, अगर आप लोग इन लोगों का और भी गाना सुनना चाहते हैं, वीडियो देखना चाहते हैं, ऐसे बच्चों को सपोर्ट करना चाहते हैं तो इनके चैनल को जाके सब्सक्राइब कर सकते हैं और उसके बाद इनके तमाम वीडियो को देख सकते हैं। क्या कहेगी आप?
हम भी कहेंगे हम लोग का जो गाना है, आप लोग हम लोग का गाना लाइक और सब्सक्राइब कीजिए,
हाँ। सपोर्ट कीजिए ना। जब इतना अच्छा गाना गा रहे हैं तो लोग का भी तो कर्तव्य है कि आपको सपोर्ट करें ना।
हाँ।